साथियों, आज हम इंटरनेट बैंकिंग की बात करते हैं, यूपी आई से रेकोर्ड ट्रांजिक्शन की बात करते हैं, लेकिन हमने 2014 से पहले का फॉन बैंकिंग वाला दौर भी देखा है, ये वो दौर था जब दिल्ली में प्रभावशाली राजरितिक गलों से जुड़े लोगों के फॉन पर हजारों करोर रूपिय की बैंक लोन मिला करते हैं, इसने हमारी अर्त-बवस्ता के आधार हमारे बैंकिंग सिस्टेम को बरबात कर दिया था, बीते वर्षों में हम बहुत महनत करके, अपनी बैंकिंग सेक्टर को मुष्किलों से भाषर निकाल करके ल लोगों ने 22,000 करोड रुपिये देश के बैंकों के लूट लिये और विदेश भाग गए हमने हुजिलिव एकॉनामिक अफेंडर्स कानून बनाया अभी तक विदेश भागे इन आर्थिक अप्रयादियों की 20,000 करोड रुपिय से अधिकी अधिकी संपती जब तक की जा की है साथियों बस्टाचारियों ने देश का खजाना लूटने का एक और तरीका बना रखा था जो दसकों से चला रहा था ये था सरकारी योजनाओं के लाभार्थियों से लूट पहले की सरकारों में जो मड़र गरीब लाभार्थियों के लिए भेजी जाती थी वो बीच में ही लूट ली जाती थी राशन हो गर हो स्कॉलर्थिप हो पैंशन हो ऐसी अनेग सरकारी स्किम्स में असली लाभार्थि खुद को ठगया हुआ मैसूस करते थे और एक प्रदान मंत्री ने तो कहा था कि एक रुपिया जाता है पंदरा पैसा पहुंचता है पच्छासी पैसों की चोही होती थी पिछले दिनों मैं सोच रहा था हमने डीबीटी के जबारा करीब सताइस लाग करोड रुपे नीचे लोगों में पहुंचाया है अगर उस हिसाब से देखता तो सताइस लाग करोड में से करीब करीब 16 लाग करोड है कहीं चल गए होते है आज जंदन आधार मोबाइल की ट्रिटी से हर लाभारती को उसका पूरा हक मिल रहा है इस व्यवस्ता से आठ करोड से अधिक फरजी लाभारती सिस्टिम से भार हुए है जो बेटी पैदा नहीं हुई वो विद्वा हो जाती थी और विद्वा पेंशन चलता था कि डीबीटी से देश के करीब सबाद दो लाग करोड पिये गलत हाथों में जाने से बचे हैं